Lachit Borphukan एक महान सैन्य कमांडर और भारत के पूर्वोत्तर राज्य Assam के नायक थे। उनका जन्म 1622 ईस्वी में Assam के वर्तमान Sivasagar जिले में स्थित Gargaon नामक एक छोटे से शहर में हुआ था। Lachit Borphukan का जन्म Borphukan कबीले में हुआ था, जो Ahom साम्राज्य का एक शक्तिशाली कुलीन कबीला था। Lachit Borphukan को युद्ध कला में प्रशिक्षित किया गया था और वह घुड़सवारी, तीरंदाजी और तलवारबाजी में अपने असाधारण कौशल के लिए जाने जाते थे। वह कम उम्र में Ahom सेना में शामिल हो गए और जल्दी ही रैंकों के माध्यम से Ahom सेना के Commander-in-Chief बन गए। 1671 ई में बंगाल के गवर्नर Mir Jumla के नेतृत्व में मुगलों ने एक बड़ी सेना के साथ Assam पर आक्रमण किया। मुगल सेना के पास उन्नत हथियार थे और Ahom सेना से बहुत बड़ी थी। Ahom राजा Chakradhwaj Singha वृद्ध और बीमार थे और Assam की रक्षा Lachit Borphukan को सौंपी गई थी। Lachit Borphukan ने कई चुनौतियों का सामना करने के बावजूद Ahom सेना को इकट्ठा करने और मुगलों के खिलाफ एक भयंकर प्रतिरोध करने में कामयाबी हासिल की। उन्होंने मुगल सेना की उन्नति का मुकाबला करने और ब्रह्मपुत्र नदी को पार करने के उनके प्रयासों को विफल करने के लिए कई सरल रणनीतियां तैयार कीं। युद्ध की सबसे प्रसिद्ध लड़ाइयों में से एक 1671 ईस्वी में सरायघाट की लड़ाई में Lachit Borphukan ने Ahom सेना को मुगलों के खिलाफ शानदार जीत दिलाई। मुगलों को पीछे हटने के लिए मजबूर किया गया और Assam पर आक्रमण को रद्द कर दिया गया। Lachit Borphukan के नेतृत्व और भारी बाधाओं के बावजूद बहादुरी ने उन्हें Assam के इतिहास में एक महान व्यक्ति बना दिया है। उन्हें व्यापक रूप से असमिया गौरव के प्रतीक के रूप में माना जाता है और हर साल लाचित दिवस के त्योहार के दौरान मनाया जाता है। सरायघाट की जीत के ठीक एक साल बाद बीमारी के कारण 1672 ई में Lachit Borphukan की मृत्यु हो गई। हालांकि उनकी विरासत आज भी असमिया लोगों की पीढ़ियों को प्रेरित करती है। टी देखने के लिए धन्यवाद।